नमस्कार। ये जो मैं बताने जा रही हूँ, prevention is better than cure, रोकथाम इलाज से बेहतर है। ये कोई नई बात नहीं है, हम सबको पता है कोई भी बीमारी से बचने के लिए रोकथाम बहुत अच्छी बात है, ताकि बीमारी हो न पाए और हम उसके परिणाम से अपने आप को बचाए रखें। इसी श्रृंखला में मैं डॉक्टर Shubha Phadke बच्चे के स्वास्थ्य के लिए आवश्यक नवजात शिशु के स्क्रीनिंग अर्थात New Born Screening प्रोग्राम के बारे में बताने जा रही हूँ। मैं बच्चों की डॉक्टर हूँ और Medical Genetics विभाग की अध्यक्ष हूँ, Sanjay Gandhi post graduate institute of medical sciences Lucknow में। आप सबको पता है कि जब भी बच्चा होता है वो स्वस्थ होना चाहिए, ऐसी सबकी इच्छा होती है और उसी दिशा में बच्चे के माता-पिता, परिवार और डॉक्टर इन सब चीज़ों के लिए आवश्यक हो उतनी देखभाल करते हैं। बच्चा बाहर से दिखने में स्वस्थ दिख रहा हो, उसमें कोई बनावटी में कर खराबी नहीं हो, तब भी कभी-कभी होता है कि बच्चे में कोई बीमारी हो और उसके समय से निदान होने से और समय से इलाज होने से उसके बीमारी के दुष्परिणामों से बचाया जा सकता है। और इसीलिए आज हम जानेंगे New Born Screening प्रोग्राम तथा न्यूबॉर्न नवजात शिशु के स्क्रीनिंग जांच के बारे में। ऐसी एक बीमारी है जन्मजात हाइपोथायरायडिज्म या थायराइड की कमी। ऐसे बच्चे जो जन्म से जिनको थायराइड की कमी होते है, होती है, जन्म होते हुए पूरी तरह स्वस्थ दिखते हैं। और ये जो हमने दूसरा चित्र दिखाया है जिसमें एक महीने का बच्चा है, वो भी आमतौर पर साधारण से नॉर्मल बच्चों जैसे दिख रहा है। लेकिन अगर ऐसे बच्चे का निदान नहीं हुआ और उसको थायराइड की दवा का शुरुआत नहीं हुई तो फिर छः महीने के बच्चा होने में उसके दुष्परिणाम दिखते हैं और उसका निदान बहुत आसान होता है। लेकिन इस समय अगर इलाज शुरू होता है तो काफ़ी देर हो चुकी होती है, क्योंकि ऐसे बच्चे के, और सबको हमको पता है कि बच्चे के पहले छः महीने में बच्चे के बुद्धि का, ब्रेन का विकास होता है और अगर उस समय थायराइड की कमी हो तो फिर बच्चा पूरी तरह हमेशा के लिए मंदबुद्धि हो जाता है और विकलांग होता है।
इस वजह से आवश्यक है कि जैसे ही बच्चा जन्म हो उसकी थायराइड के लिए कमी के लिए जांच की जाए और जो बच्चे में थायराइड की कमी पाई जाती है उनको तभी से अगर इलाज शुरू करते हैं तो बच्चे में पूरी तरह बच्चा स्वस्थ रहेगा, उसके बुद्धि पे कोई असर नहीं होगा और पूरी तरह नॉर्मल ज़िंदगी, अच्छी ज़िंदगी बच्चा बड़ा होने पे आ, उसको अच्छी ज़िंदगी मिलेगी। इसी तरह एक दूसरी बीमारी है बायोटिनिडेज की कमी। ये बच्चे भी जन्म होते समय, जब जन्म होने के तुरंत बाद पूरी तरह नॉर्मल दिखते हैं, लेकिन कुछ ही हफ्तों में उनको उनके बाल कम हो जाते हैं और उनको दौरे पड़ते हैं और इसके कारण उनके बुद्धि पे बहुत बुरा परिणाम होता है। ये बच्चे भी बिना इलाज के विकलांग हो जाते हैं। इसकी इलाज बहुत आसान है। अगर नवजात बच, बच्चे के शिशु के जन्म से तुरंत बाद टेस्ट कर लिया गया और बायोटिनिडेज की कमी पाई गई तो उनको बायोटिन नाम की दवाई जो विटामिन होती है उसको उचित मात्रा में देने से बच्चे के ब्रेन पे असर होने से और उसको मिर्गी से बचाव करने से पूर्ण पड़े पूर्ण तरह फायदा होता है। तीसरी बीमारी जो मैं बता रही हूँ जिसका नवजात शिशु में जांच करके निदान करना अत्यावश्यक है, वो है गैलेक्टोसेमिया की बीमारी। गैलेक्टोसेमिया से ग्रसित शिशु को माँ का दूध हजम नहीं होता है और उसके कारण उसको शरीर में ग्लूकोज की मात्रा कम हो जाती है और ये कारण इसी के बच्चे के दिमाग पे असर करता है। कई बार गैलेक्टोसेमिया से ग्रसित बच्चों की पहले कुछ ही महीनों में मृत्यु भी हो सकती है। इसका भी इलाज बहुत आसान है, कोई दवाई नहीं देनी पड़ती है, इनको सिर्फ सोया मिल्क देना पड़ता है और गाय के या माँ के दूध से उनको परहेज रखना पड़ेगा ताकि उनके ब्रेन की बुद्धि का सही तरह से विकास हो। चौथी बीमारी जो मैं बताने जा रही हूँ उस बीमारी का नाम है कंजेनाइटल एड्रीनल हाइपरप्लाजिया। एड्रीनल नाम की एक ग्रंथि होती है हमारे शरीर में जो किडनी के ऊपर होती है और उसके अगर हार्मोन की कमी होती है तो बच्चे के शरीर के सोडियम और पोटेशियम के लिए बहुत नुकसान होता है। ये बीमारी से कई बार कुछ ही महीनों में बच्चों की मृत्यु हो सकती है। अगर लड़की हो तो उसके शरीर के विकास पे भी उसका असर हो सकता है और इसका भी इलाज बहुत आसान है। ये जो कॉर्टिसोल का हार्मोन की टैबलेट मिलती है उसको ज़िंदगी भर उसका सेवन करना पड़ता है और बच्चे को जान लेवा खतरे से बचाया जा सकता है। ये चार बीमारियों के साथ में नवजात शिशु का जी सिक्स पी डी नाम की कमी से भी जांच की जाती है। जी सिक्स पी डी की कमी यह कोई बीमारी नहीं है, लेकिन जिस व्यक्ति को या जिस बच्चे को, जिस शिशु को जी सिक्स पी डी की कमी होती है, उनको कुछ दवाइयों से परहेज रखना पड़ता है। ये एक बहुत आसान सा तरीका है, क्योंकि इन बच्चों को कुछ भी दवाइयों के कारण खून में बहुत कमी हो जाती है, पीलिया हो जाता है, खून टूटने लगता है और ऐसा नुकसान हो सकता है। अगर पता नहीं हो कि बच्चे को जी सिक्स पी डी की कमी है और उसको ऐसी दवाई दी गई जिससे उसको रिएक्शन हो जाता है और खून की कमी होती है। जी सिक्स पी डी की कमी कोई बीमारी नहीं है, मैं फिर से बताना चाहती हूँ। और इन व्यक्तियों को हम एक, इन बच्चों को हम एक दवाई को लिस्ट देते हैं ताकि उन दवाइयों का सेवन उनको नहीं करना चाहिए और उसी तरह उसके साइड इफ़ेक्ट्स और एडवर्स इफ़ेक्ट्स से बचाया जा सकता है। ये बीमारियां जो मैंने ऊपर बताई है, इन बीमारियों से कैसे बचा जाए? जैसे मैंने बताया कि इन बीमारियों से बचाव बहुत आवश्यक है। इसके लिए बहुत आसान तरीका है। जन्म होने के बाद बच्चे के एड़ी से एक बहुत महीन सुई से तीन बूंद खून लिया जाता है और ये खून कागज़ पे लिया जाता है और ये सुई भी बहुत बहुत महीन होती है जिससे बच्चे को दर्द तक नहीं होता है। ये जो कागज़ पे खून इसलिए लिया जाता है ताकि उसको लेबोरेटरी में भेजना बहुत आसान हो। ये रक्त के नमूने Sanjay Gandhi post graduate institute के Medical Genetics विभाग में भेजे जाते हैं और इसका तुरंत दो दिन में उसकी टेस्ट होती है। जिस बच्चे में इनमें कमी पाई गई उन बच्चों को तुरंत हम बुला लेते हैं, उनके अधिक जांच की आवश्यकता होती है, उस अनुसार जांच की जाती है और तुरंत उनको दवाई का इलाज शुरू हो जाता है ताकि, जैसे मैंने बताया, ये दवाइयों के दुष्परिणामों से बचाया जा सकता है। हज़ार या दो हज़ार बच्चे पैदे हो, पैदा होते हैं, उसमें से एक से दो बच्चों को इसी में से कोई कमी होती है। लेकिन जैसे मैंने बताया, बाहर से बच्चा सही दिख रहा हो तब भी उसकी बीमारी के बारे में ब्लड टेस्ट के बिना नहीं पता चलेगा। इसीलिए आप सबको समझना चाहिए कि बच्चे के कोई भी बीमारी के लक्षण नहीं दिख रहे हो तब भी ये जो पांच बीमारियां हैं, बायोटिनिडेज की कमी, जन्मजात hypothyroidism, adrenal hyperplasia, G six P D की कमी और बायोटिनिडेज डेफिशिएंसी, ये पांच बीमारियों की जांच सब नवजात शिशुओं की होनी चाहिए। आप इसमें बहुत सहयोग दे सकते हैं। जन्म के दूसरे या तीसरे दिन ये बच्चे का ब्लड जो है परीक्षण के लिए दिया जाए। डिस्चार्ज आप उसके बिना पहले न लें। बच्चे का जब जांच के लिए ब्लड दिया जाएगा उसी के बाद माँ और बच्चे को घर लिया जाना चाहिए। सही पता और फ़ोन नंबर दे ताकि जिस बच्चे के टेस्ट में कोई कमी हो उसको हम तुरंत संपर्क कर पाए। और आपकी भी जिम्मेदारी है कि सैंपल देने के 10 दिन के बाद अस्पताल में आके रिपोर्ट के बारे में पता कर ले। ये बहुत महत्वपूर्ण है कि जांच करने के बाद जिस भी बच्चे में कोई भी कमी आती है उसको अगर उस परिवार को हम फ़ोन करते हैं तो उनको तुरंत आना चाहिए और फिर अधिक जांच के लिए डॉक्टर की सलाह के अनुसार जांच और इलाज शुरू करना चाहिए। ये सब जो जांचें हैं, नवजात शिशु की जांच है, New Born Screening प्रोग्राम है, ये डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी की तरफ से, सरकार की तरफ से बहराइच और श्रावस्ती ज़िले में उम्मीद प्रोग्राम के अंतर्गत ये सुविधा सभी अस्पताल के डिलीवरी वाले बच्चों को मुफ्त उपलब्ध की गई है। और अधिक जानकारी के बारे में आप हम सबसे संपर्क कर सकते हैं ताकि आपके बच्चे को समय से बीमारियों से बचाया जाए। उपचार और परामर्श पूरी तरह ये सुविधाएं निःशुल्क है। आपको हम बताना चाहते हैं कि अगर आपका बच्चा बेटा हो या बेटी हो, उससे आवश्यक है कि वो बहुत स्वस्थ हो और आप सब लोग, बच्चे के माँ बाप, नाना नानी, दादा दादी, सब लोग बच्चे के ये जांच के बारे में समझे और उसके लिए सहयोग करें। यही जानकारी आप आपके रिश्तेदार और आपके घर के पास के और परिवारों को भी पहुंचाए और सब आवश्यक है कि सब नवजात शिशुओं का सही समय पे जांच हो और हम उनको आगे होने वाले दुष्परिणामों से बचाया जा सकता है। धन्यवाद।